दोस्तों, बस कुछ ही घंटे और और Bihar में खेला होने जा रहा है, ऐसा कहना है आरजेडी विधायकों का। लेकिन दूसरी तरफ बीजेपी कह रही है नहीं होगा खेला। मगर जिस तरीके की सिचुएशन नजर आ रही है दोस्तों, उसके हिसाब से तो खेला हो सकता है, इसकी पूरी पूरी संभावना नजर आ रही है। देखिए, आरजेडी के विधायकों को कोई नहीं खरीद सकता, ये आरजेडी कह रही है। आरजेडी के नेता कह रहे हैं कि आरजेडी का विधायक क्या एक कार्यकर्ता तुम नहीं खरीद सकते, किसी में औकात नहीं है कि कोई खरीद कर दिखाए। दूसरी तरफ बात की जाए कांग्रेस की, वो अपने विधायकों को संभाल चुकी है दोस्तों, उनको पहले ही संभाला जा चुका है, सारे के सारे विधायकों को Floor Test से पहले हैदराबाद भेजा जा भेजा जा चुका है। बात की जाए आरजेडी के विधायकों की, तो आरजेडी के तकरीबन उनासी विधायक, जी हाँ, उनासी विधायक, 79 विधायक जो है वो lalu prasad yadav के बंगले पर आराम फरमा रहे हैं। सबको एक, एक साथ बैठा लिया गया है और कहीं पे भी किसी को परेशानी ना हो उसका पूरा इंतजाम किया जा रहा है ताकि Floor Test से पहले कुछ गड़बड़ ना हो जाए। खरीद फरोख्त में भारतीय जनता पार्टी को माहिर बताया जाता है दोस्तों, आरोप लगता है भाजपा पर, कहीं वो ऐसा कुछ पीछे के दरवाजे से ना कर ले, इसलिए उधर अलग तैयारी चल रही है। दूसरी तरफ बात की जाए भाजपा की, तो भाजपा के लोग ये कहते नजर आ रहे हैं दोस्तों कि tejashwi yadav पहले अपने विधायकों को संभाल लें, उनके लिए वही बहुत बड़ी उपलब्धि होगी। लेकिन इसी बीच मनोज झा, आरजेडी सांसद मनोज झा बड़ा दावा कर गए, कह गए कि उनसे कह दीजिएगा, उन तक बात पहुंचा दीजिएगा कि हम जिंदाबाद थे और हम आगे भी जिंदाबाद रहेंगे। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि खेल बेशक उन्होंने शुरू किया लेकिन खत्म हम करेंगे। ये बात दोबारा मनोज झा दोहराते हुए नजर आए हैं दोस्तों। तो क्या खेला होने जा रहा है? क्या अगले 24 घंटे Bihar की सरकार के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल होने वाले हैं दोस्तों? क्या 24 घंटे में Bihar की सरकार गिर जाएगी? ये सवाल इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि घटनाक्रम ही ऐसे ऐसे हो रहे हैं दोस्तों Bihar में। अब पूरा मामला क्या है इस खबर में आपको मैं बताऊंगी। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं News Circle. दोस्तों, बहुत जरूरी खबर और बहुत ही दिलचस्प खबर। देखिए, Bihar में क्या होगा क्या नहीं 12 फरवरी को पता चल जाएगा। 12 फरवरी यानी कुछ ही घंटे में आपके सामने ये खबर होगी कि Bihar में सरकार बची या फिर नीतीश बाबू के हाथ से चली गई। नीतीश बाबू बहुत उतावलेपन में आरजेडी का साथ छोड़कर बीजेपी के साथ चले गए, NDA गठबंधन के साथ चले गए। चलिए वो ठीक है, उनका हृदय परिवर्तन रात भर में हो जाता है, आ, कुछ ही टाइम में हो जाता है उनका हृदय परिवर्तन। हो सकता है दोस्तों कि अब अगर बहुमत का आंकड़ा आरजेडी महागठबंधन के पास आए तो फिर से उनका हृदय परिवर्तन हो और फिर से दूसरे पाले में वो लुढ़क कर चले जाएं। हालांकि अगर देखा जाए तो मनोज झा ने यह भी कहा है कि भाई nitish kumar जो अभी इस वक्त ये कह रहे हैं कि हमारे समय में जंगल राज था, हमने उनको नहीं बुलाया था, वो खुद चल कर आए थे हमारे पास, वो खुद चलकर lalu prasad yadav जी के पास आए थे कि हमें अपने साथ मिला लीजिए, क्योंकि जेडीयू को तोड़ने का काम भारतीय जनता पार्टी कर रही है। ये भी आरोप किसी समय में लगाया था nitish kumar ने। आज उसी भाजपा के साथ जाकर वो गठबंधन में बैठे हुए हैं। तो इस सब चीजों पर चर्चा के अलावा दोस्तों अब चर्चा हो रही है विधायकों के जोड़ तोड़ पर। देखिए, आरजेडी के नेताओं का कहना है कि आरजेडी के नेताओं को कोई तोड़ नहीं सकता, जितने विधायक हैं उतने विधायक बरकरार हैं। हालांकि अगर जोड़ने तोड़ने की बात आए दोस्तों तो विधायकों के गायब होने की सबसे ज्यादा खबर अगर किसी खेमे से आई है तो वो जेडीयू के खेमे से आई है। बीते दिनों सत्रह विधायकों के गायब होने की खबर सामने आई, हालांकि उसकी पुष्टि नहीं हो पाई, लेकिन ये जो नौ विधायकों के गायब होने की खबर सामने आई दोस्तों, ये कोई ऐसी मामूली खबर नहीं थी। ये खबर तब सामने आई जब nitish kumar के करीबी बताए जाने वाले मंत्री श्रवण कुमार के घर पर भोज रखा गया और उस डिनर में, उस भोज में नौ विधायक आए ही नहीं, पहुंचे ही नहीं, नौ विधायक गायब थे। पैंतालीस कुल विधायक है जेडीयू के, पैंतालीस में से छत्तीस विधायक श्रवण कुमार के आवास पर पहुंचे थे खाना पीना करने के लिए, बाकी के नौ विधायक गायब नजर आए दोस्तों। बाद में पार्टी ने आनन फानन में बीच बचाव के लिए ये कहा है कि वो नौ के नौ विधायक पहले से ही अपनी व्यस्तता बता चुके थे कि वो बिजी रहेंगे, इसलिए वो नहीं आए। बताइए, पैंतालीस विधायकों को बुलाया ही इसलिए गया था ताकि विपक्ष के सामने शक्ति प्रदर्शन हो सके कि देखिए हमारे पास तो पूरी ताकत है, हमारे पास बहुमत से ज्यादा आंकड़ा है, एक सौ बाईस का बहुमत का आंकड़ा है, एक सौ अट्ठाईस विधायक NDA के पास है और NDA बहुमत का आंकड़ा साबित करने वाली है। लेकिन नौ विधायक गायब नजर आए दोस्तों। बाद में पता चल रहा है कि उन नौ विधायक में गोपाल मंडल का नाम भी शामिल था। वही गोपाल मंडल जिनका वीडियो सोशल मीडिया पर धड़ाधड़ वायरल हो रहा है, जिस वीडियो में महाशय कहते नजर आ रहे हैं कि भाई जब lalu prasad yadav जी बुलाएंगे तो जाएंगे नहीं क्या? lalu prasad yadav तो बैकवर्ड के नेता हैं, बैकवर्ड क्लास के नेता हैं और पिछड़ों की, पिछड़ों के सबसे बड़े नेता हैं वो। नीतीश जी तो बाद में आए ना, पहले तो lalu prasad yadav आए। ये वीडियो भी वायरल हो रहा है दोस्तों। तो सोचिए कि गोपाल मंडल जब ये कह सकते हैं उन नौ विधा-, उन नौ गायब विधायकों में से जो एक थे, तो बाकी के विधायक भी शायद हो सकता है lalu prasad yadav जी को अपना नेता मान चुके हों। अब हालांकि क्या होता है क्या नहीं तो देखने वाली बात होगी, लेकिन tejashwi yadav फिलहाल उनके जो समर्थक है दावा कर रहे हैं बारह से पंद्रह विधायक, आ, कम से कम बारह से पंद्रह विधायक जो है, आ, फिलहाल, आ, संपर्क में है महागठबंधन के, और कुछ भी हो सकता है Floor Test में। इस वक्त इतनी आश्वस्त नजर आ रही है दोस्तों आरजेडी कि tejashwi yadav के आवास पर जितने भी विधायक पहुंचे हैं, गाना बजाना हो रहा है। और गाना क्या गाया जा रहा है? न छेड़ो हमें, हम सताए हुए हैं, बहुत जख्म सीने पर खाए हुए हैं, दगाबाज हो तुम सितम ढाने वाले, फरेबी मोहब्बत में उलझाने वाले। ये गाना किसके लिए गाया जा रहा था? अंदाजा लगाया जा रहा है कि नीतीश कुमार जी के लिए गाना गाया जा रहा है, क्योंकि बीते दिनों तक महागठबंधन उनको बहुत प्यारा था, अटूट मोहब्बत थी महागठबंधन से, रिश्ते नाते निभाए जा रहे थे। एकदम से रिश्ते नाते सब साइड में कर दिए गए और साथ दे दिया गया किसका? बीजेपी का। बीजेपी के साथ सुशासन हो गया, अब उनके साथ कुशासन था, जंगल राज था, अब मंगल राज है। तो कुल मिलाकर अगर कहा जाए, फिलहाल ये पूरा घटनाक्रम जो नजर आ रहा है बिहार में दोस्तों, ये एक पक्ष की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। अब मैं आपको कुछ और उदाहरण देती हूं कि क्यों आरजेडी का पलड़ा भारी दिख रहा है। देखिए, अवध बिहारी चौधरी जो कि विधानसभा के स्पीकर है, पहले वो कहते हैं कि मैं इस्तीफा नहीं दूंगा। इस्तीफा देने से उन्होंने इनकार कर दिया, जबकि उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया। उन्होंने कहा अविश्वास प्रस्ताव जिस दिन लाया जाता है उसके चौदह दिन बाद एक्शन लेना होता है, तो चौदह दिन बाद ही मैं इस्तीफा दूंगा, पहले आप Floor Test करवाइए, Floor Test में आप पहले बहुमत साबित कीजिए, उसके बाद अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा होगी, उसके बाद हम अविश्वास प्रस्ताव के बाद हम इस्तीफा दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अवध बिहारी चौधरी ने इनकार कर दिया। फिर आप ये घटनाक्रम देख लीजिए, नौ विधायक गायब रहे जेडीयू के भोज से। फिर एक और घटनाक्रम होता है, जीतन राम मांझी से महागठबंधन के नेता की मुलाकात होती है, महबूब आलम जिनका नाम बताया गया, उनकी मुलाकात होती है। वो कहते हैं जीतन राम मांझी कुछ तो बड़ा खेला करेंगे। हालांकि उन्होंने ये नहीं बताया कि क्या खेला करेंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि कुछ तो खेला करेंगे। अब वो खेला राजनीति, राजनीतिक घटनाक्रम से जुड़ा गया। यानी तीन ऐसे उदाहरण हैं ये जिसकी वजह से आरजेडी का पलड़ा भारी इस वक्त नजर आ रहा है। ऊपर से मनोज झा हो गए या आरजेडी के कई नेतागण हो गए दोस्तों, उनकी तरफ से तो लगातार ये कहा ही जा रहा है कि हमारे विधायकों को कोई खरीद नहीं सकता, कार्यकर्ताओं को भी कोई नहीं खरीद सकता, विधायक तो बहुत दूर की बात है। और दूसरी बात ये कि हमारे जितने विधायक हैं हमारे पास पूरा नंबर है और हमें किसी के सामने वो पेश करने की जरूरत नहीं है, Floor Test में आपको सब कुछ नजर आ जाएगा। यानी आप इसी से निष्कर्ष पर आ सकते हैं कि आरजेडी का पलड़ा भारी है या फिर बीजेपी का पलड़ा या जेडीयू का पलड़ा भारी है। तो आप तय कीजिए दोस्तों कि 12 फरवरी को जो Floor Test होने वाला है उससे पहले आपको किसका पलड़ा भारी नजर आता है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आप इस खबर पर क्या सोचते हैं, आपकी इस पर क्या राय है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।